आज भारत अपने तिर्थों को भी समार रहा है तो वहीं डिजिटल टेक्नलोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश छाया हुआ है आज भारत काशी विश्वनाद धाम के पनन निर्मार के साथ ही देश में तीस हजार से जादा पंचयद भवन भी बनवा रहा है आज देश में सिप्केदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है बलकि 315 से जादा नए मेडिकल कॉलेग भी बने है आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है बलकि हर गर जल पहुंचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकियां भी बनवाई है हम चान, सूरट और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहें तो अपनी पवरानिक मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे है आज के भारत का मिजाज यहां अयोध्या में स्पष्ट दिखता है आज यहां प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है यही तो भारत है विकास और विरासत की यही साजा ताकत भारत को 21 सदी में सबसे आगे ले जाएगी मेरे परिवार जिनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खोद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्भीतो जनपदो महान निविष्ट सर्यूतिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमीगी जि बताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन घान्य से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन से भरी हुई थी यानि अयोध्या में बिज्ञान और बैराग्यतो थाई उसका बैभव भी सिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक तांग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव मंदिर बनने के बाद यहां आने वाले लोगों के संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते विए हमारी सरकार अयोध्या में हजारो करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटपात बन रहे है आज अयोध्या में नए फ्लाई ओवर बन रहे है नए पूल बन रहे है अयोध्या को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी याता यात के साधनों को सुधारा जा रहा है आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुशी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्शी वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्शी वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्शी वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुम्रे हाथा अर्थाथ हे मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्ची वालमिकी जी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्ची वालमिकी द्वारा रचीत रामायन वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्ची वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट अयो द्यादाम हमें दिव्य भग्य नव्य राम मंदिर से जोड़ेगा जो ये नया एरपोर्ट बना है उसकी चमता हर साल दस लाग आत्रियों को दस लाग आत्रियों को सेवा करने की चमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरफ का काम भी पुरा हो जाएगा तो महर्ची वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट पर हर साल साथ लाग आत्रियों को सेवा करने की चमता है स्टेशन का पूरा विकाद होने के बाद अयोध्याधाम रेल्वे स्टेशन पर हर रोज साथ हजार लोग आ जा सकेंगे साथियों एरपोर्ट रेल्वे स्टेशनों के अलावा आज यहाँ अनेक पथों का मारगों का भी लोकारपन हुआ है रामपत, भक्तीपत, धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्या में आज ही कार पार्किंग स्थलो का लोकारपन किया गया है नए मेडिकल कॉलेज से हाँ आरोग्य की सुविदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यू जी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तनास समर्पी था है